सब्सक्राइब करेंगे जो की है मैंने बहुत बार सुना है इसका सबसे ज्यादा खासियत यह बहुत ज्यादा लंबा होता है मतलब अब देखेए यह जो है गांका है पहले तो हम जानकारे के दरेख कहा है किया होता। इसका है जा होता है पहले क मेंगा तार्यी कि में गया था था सै構ंघे कि सिस्का धाय है . नम इसका नाम रे द देख दोस्तरा न ज 맡ले ऑलाओन में तो यह जू मेंगो है ap यह पहले आप मेंने को बताई है कि यह जो मैंगो है इतना लंबा लंबा होता है इससे पहले मैंने ऐसा कोई भी मैंगो नहीं देखा जो इतना लंबा होता है मैंने मेरे हाथ से देखिये पूरा एक डम लगबत सब्सकों इसका एक हाथ से भी नहीं देखिया है वह इनिया यह जो मैंगो है इसका मर्केट कैसा चलता है और कितना की ज्यादा वह ज्यादा फॉलन इसके में होती है और इसका खाच यह इसका जो फूरुट ड्रॉफ फूरॉफ यह म्यांगो का जो बिज़ेसी पराइन वह इसमें फूरॉफ बड़ी शामिश्या है अच्छा फार्मार्स को बहुत दिक्कत होते हैं यह फूरॉफ होने के लिए तो च्यां ज्यादा फूरुट टीकती है अच्छा और इसका यह ब्रांच से बहुत हाड होता है हाँ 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 बहुत मजबूत होता है और द्वाइट के लिए ज्यादा जरूरी है आच्छा आपने देखिए इधर से जो है क्लियर सभी पाया है तो मैं दिखा रहा हूँ इस थोड़ा योलो टाइप का लड़े मतला ही तो यह नहीं आए आए यह यह इसका दोनों साइट से भी इसका जो है सब्सक्राइब कर ना चाहें तो अब जो है इसके लिए इसके ओपर फार्मिंग कर सकता है यह जो एक्स्पोट क्या आइए कितना दिन रख सकता है यह अगर आपने बोला है कि अगर हमने आल्ट्रा है देंसिटी मोड में किया है तो यह एक गर पर आपने तो बोलाएगी पांसो सबसे लाटेगा और अगर आप नॉर्मल फार्मिंग के हिसाब से देखे तो बारा वाई बारा यहां ऐसा किया तो सारे तीनसा थीनसा के असपास जो है पौधा बैठ था है अगर आप इंट्रक्रोपिंग कर सकते करना चाहे तो आपका 15 वाई 15 वाई 15 वाई 20 भी है उस पर जितना डिस्टेंस ज्यादा देंगे उतना ज्यादा कम होगा पौधा पौधा बैठ एगा एंड फॉलन भी उतना ज्यादा कम होगा और यह जैसा है कि आल्ट्रा है दिनसी अगर मान लिजिए कि 363 मतलब एक पेड़ से आप कितना मैक्सिमम फ्रूट अप ले पाएं यह तो देख रहा है कि बहुत वेट है ज्यादा होता है आप देख साथ है कितना फ्रूट एक दो तीन चार पाच्छे साथ ना दस दस फूट है मतलब आग मान लिए 10 किलो अगर ह हो जाए मतलब इसके तो हर्वेस्ट होगा है अब बाकी है जो बचा हुआ है वह ही आपको देखा रहा है तो आप मान लीजिए मिनिमुम अगर बारा केजी अगर आपने अग्दम मिनिमुम करके लिया बारा केजी एक पेड़ से इन्टू दस भाई बारा की सबसी बिठा है सिक्स लाक फिप्ट ट्रीए थाउजड सो साड़े छे लाक के आशपास जो है एक एक एकड़ से अधर आफ्या यह जाता है उतना ही जो है यह प्रॉलों ज्यादा बढ़ता है अब आपको आम मैक्सिमुम देख जाएगा तो बारा से पंदर लाक रूपे पार एकर वाकर ज जनेट हो जाएगा आफ्टर सेवन टो एट यह तो गाइज यह पहले टाइम जो है सारे पाथ छे लाग के आसपास आज शुरू हो जाता है बाकी जो जितना दिन जा इनके बारा से पंदर लाग रुपे मैक्सिमुम तक जाता है तो आभी आम बतने टेमपरेचर टेमपरेचर मैक्सिमुम कितना आता है मतलब टेमपरेचर कौन सा टेमपरेचर पर एक्जैक्ट सूट करता है और टेमपरेचर 42 यह तो है यह इस साल तो 43 हो गया लोएस्ट लोएस्ट आया था 10 डिग्री जैसा आज हमने डेट देख रहा है तो आज जून का 22 तारीख है अभी तक कम्प ज्यादा परने के वज़ए से जो है क्या है कि इस बत थोड़ा फास्ट टेस्ट यह हर्वेस्ट हो गया तो यह अगर बिसिकली जून के दस तरीच यह फिस जून के पाजून के पास्ट ट्रीक में अगर बरसत आ जाता तो यह मैंगो भी और भी बहुत बढ़ी है साइस दे हमारा इधर इस्टेबल नहीं करता है हमारा इधर हर दीन 42 41 39 ऐसा आपको जो है वेरियेबल होता है अगर आपको यह पौदा जेनुइनली ओरीजिनल मादर बीट चाहिए मादर बीट से बनाय हुआ जो पौदा है वह अगर चाहिए तो आप हमारे स्क्रीन पर दंबर दिया क्या हुआ है कैसे क्या करना है अशा कर तो मीरे सब बता दिया है अगर आपको इस फर्मिंग को पर इंट्रेस्ट जैसा अगर आपने चाहिए कि यह रहे नंबर पर दिखने के लिए तो आप के पॉदा देंगे हमारा प्रेमेंट करनेशन अलोएट रहता है और आपको जो है और अगर आपको चाहिए तो अब्यूसली बोशंद्रा नर्स्टरी की तरफ से लेना हो क्योंकि हम अलोएज लाइब देखाता है और जिसके पास अरिजिनल मदर प्लांट होता है उसी के पास से हम पास से पॉदा करके जो है पॉदा आपको सप्लाइ करते तो इसलिए अननेट परसंट गणरेंटे रहता है फालोन देखि रहा है यह पाद आगर जनुन पादा चाहिए तो ऑबिसली आप हमसे कस्मों नाम से ले सकते ना हाई हम क्यों से अधर को पादा चाहिए तो आप कितना साई यह देख लीजिए आपको मिनीमम इसके 10 इंच के उपर होगा और यह ओरीजिनल पॉदा जो चैंग माई ब्रीड है इस चैंग माई का ओर पॉदा चाहिए तो अगर यह पॉदा आपको इरिया पर सूट करता है आप हमारे इसके नमबर पर कॉल कीजिए आपको